Good morning my dear student, welcome to my channel NEET bio by Preeti Anand. My name is Preeti Anand. आप लोगों का मेरे चैनल पे स्वागत है और मैं सबसे पहले आप लोगों को थैंक यू बोलना चाहती हूँ कि मेरे चैनल पे हंड्रेड सब्सक्राइबर हो गया। ये सब आप लोगों की वजह से, आप लोगों के प्यार के, आप लोगों के सपोर्ट की वजह से, आप लोगों को, आप लोगों ने जो शेयर किया है, सब्सक्राइब किया है, इस सब, ये सब की वजह से, इसलिए मैं आप लोगों को दिल से थैंक यू बोलना चाहती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि ये चैनल बहुत ज़्यादा ग्रो करे और वन के सब्सक्राइबर तक आप लोग इसे इंक्रीज़ करने में हेल्प कीजिए। और मैं अपने चैनल पे बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो कंटेंट्स अपलोड करूँगी जिससे आप लोगों को हेल्प मिल सकेगी एग्ज़ाम में। सो प्लीज़ आप मेरे वीडियो पे लास्ट तक देख, लास्ट तक देखिए, लास्ट तक आप सुनिए और मेरे चैनल पे बने रहिए। मैं कम्युनिटी पोस्ट पे भी वीडियो सॉरी <laughs> मैं कम्युनिटी पोस्ट पे भी क्वेश्चन पोस्ट करती हूँ, आप चाहें तो वहाँ से प्रैक्टिस कर सकते हैं क्वेश्चन चैप्टर वाइज। और मैं शॉर्ट और लॉन्ग वीडियो दोनों अपलोड करती हूँ, आप लोग चाहें तो वहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं। सो, आज का वीडियो डिटेल रहेगा Vacuoles के बारे में और इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं मैं उस इस वीडियो में अटैच कर दूँगी और डिस्कस कर दूँगी। आप चाहे तो वहाँ से भी हेल्प ले सकते हैं और मेरे चैनल पे बने रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए। सो स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन Vacuoles के बारे में। सो Vacuoles होता क्या है, पहले हम N C R T, N C R T में जो लिखा हुआ है उसे मैं डिस्कस कर देती हूँ। सो स्टार्ट करते हैं। Vacuoles क्या होता है? The vacuoles is the membrane bound space found in the cytoplasm. It contains the water sap excretory product and other material not useful for the cell. Vacuoles एक मेम्ब्रेन बाउंड स्पेस है जो साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। ये एक ऐसा स्थान या प्लेस है जिसके चारों तरफ मेम्ब्रेन पाई जाती है। जो Vacuoles है उनमें क्या होता है तो उनमें वाटर प्रेजेंट होता है, सेप प्रेजेंट होता है, कुछ एक्सक्रेटरी प्रोडक्ट प्रेजेंट होते हैं जिसे सेल से बाहर निकलना होता है और ऐसे मटेरियल प्रेजेंट होते हैं जो सेल के लिए यूजफुल नहीं होते हैं। सेकेंड पॉइंट है, the vacuole is bonded by a single membrane called tonoplast. In plant cell the vacuoles can occupy up to 90% of the volume of cell. Vacuoles के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन पाई जाती है जिसे हम टोनोप्लास्ट कहते हैं। ये, ये बहुत ही important, very very important question है नीट एग्जाम के लिए कि Vacuoles के Vacuoles के चारों तरफ एक मेम्ब्रेन है, उसका नाम क्या है तो टोनोप्लास्ट। और प्लांट सेल में जो Vacuoles है वो सेल के लगभग 90% वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं।
नेक्स्ट पॉइंट है, in plants the tonoplast facilitate the transport of number of ions and other material against concentration gradient into the vacuole, hence their concentration is significantly higher in the vacuoles than in the cytoplasm. जो प्लांट सेल है उनमें जो टोनोप्लास्ट होती है, Vacuoles की जो मेम्ब्रेन होती है, उसका काम क्या है? उसका काम यह है कि वह बहुत सारे आयोन्स का ट्रांसपोर्ट करती है, जो दूसरे मटेरियल होते हैं उनको Vacuoles कंसंट्रेटेड ग्रेडियंट से ट्रांसपोर्ट करके लाती है। जो मटेरियल्स या आयोन उनकी मात्रा ज़्यादा हो जाती है Vacuoles में साइटोप्लाज्म के मुकाबले। कुछ मटेरियल्स हैं, मान लीजिए कि एक्सक्रीटरी मटेरियल्स है, वो Vacuoles के अंदर क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है, सेल के बाहर वो कम होता है। टोनोप्लास्ट क्या करती है, तो टोनोप्लास्ट जो सेल के लिए हार्मफुल है उसको बाहर निकाल देती है। नेक्स्ट पॉइंट है, in amoeba the contractile vacuole is important for excretion. In many cell as in protist food vacuoles are form by engulfing the food particles. Amoeba, amoeba में जो Vacuoles होता है वो कंट्रैक्टाइल होता है, जो अपनी शेप को क्या करता है, चेंज कर लेता है, बदल लेता है, सिकुड़ जाता है। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जो होता है वो एक्सक्रेशन के लिए इम्पॉर्टेंट होता है। इसमें Question आता है कि अमीबा में किस प्रकार का Vacuoles पाया जाता है, तो अमीबा में जो होता है वो कॉन्ट्रैक्टाइल Vacuoles हो पाया जाता है, which is important for excretion. बहुत सारे सेल हो, बहुत सारे सेल जैसे प्रोटिस्ट होता है उसमें फूड Vacuoles पाया जाता है। फूड Vacuoles कब बनते हैं, जब फूड पार्टिकल्स को अपने अंदर ले लेता है, प्रोटिस्ट में फूड Vacuoles पाया जाता है और ये सेल के इनसाइड फॉर्म होती है by engulfing the food particles. अब हम आ जाते हैं इसके टाइप्स के, टाइप्स के बारे में कि Vacuoles के कितने टाइप्स होते हैं। जो Vacuoles जो होता है वो बोथ प्लांट और एनिमल सेल दोनों में प्रेजेंट होता है और इसके चार टाइप होते हैं। पहला sieve vacuoles, second contractile vacuoles, third food vacuoles and fourth gas vacuoles. So पहला, पहला टाइप के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, सैप Vacuoles होता क्या है। तो सैप Vacuoles जो होता है वो प्रेजेंट इन प्लांट सेल में प्रेजेंट होता है। इसमें जो सेल मेम्ब्रेन होते हैं वो टोनोप्लास्ट होते हैं। टोनोप्लास्ट क्या होता है, तो tonoplast have channels, pumps for the movements of ion from cytoplasm of cells to the vacuoles. And जो सैप Vacuoles होता है वो सेल को टर्जिड, टर्जिड बनाता है by entering water in the side vacuoles. Second vacuoles होता है वो कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल होता है। कॉन्ट्रैक्टाइल, कॉन्ट्रैक्टाइल Vacuoles क्या होता है, ये present in amoeba and euglena.
अमीबा और यूग्लीना में प्रेजेंट होता है। कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल क्या करता है, रिमूव एक्सेस वाटर को रिमूव करता है और ये इंपॉर्टेंट होता है ऑस्मो रेगुलेशन एंड एक्सक्रेशन के लिए। थर्ड Vacuoles है फूड Vacuoles जो कि अमीबा में प्रेजेंट होता है और मैक्रोफेज में प्रेजेंट होता है। मैक्रोफेज में मेनी प्रोटिस्टा होता है और ये क्या करता है, ये फॉर्म होता है by engulfing the food particle endocytosis. And food vacuoles जो होता है वो फ्यूज के फ्यूजेज होता है इसमें लाइसोसोम फॉर डाइजेशन के लिए। फोर्थ पॉइंट है गैस Vacuoles. ये चौथा टाइप है Vacuoles का, gas vacuoles which is not present in eukaryotes. ये यूकैरियोट्स में प्रेजेंट नहीं होता और membrane is present but not of lipid bilayers. इसमें मेम्ब्रेन प्रेजेंट होता है बट जो होता है वो लिपिड बाई लेयर इसमें नहीं होता है। And present in some bacteria, और इसमें सम बैक्टीरिया भी प्रेजेंट होते हैं जो कि फोटोसिंथेटिक होते हैं। अब आ जाते हैं इसके हम फंक्शन के बारे में। तो Functions of Vacuoles यानी Vacuoles के क्या फंक्शन, क्या कार्य है। फर्स्ट फंक्शन है the vacuoles is the storage structure in a cell. Vacuoles जो होता है ये सेल में जो होता है वो स्टोरेज structure होता है, इसमें स्टोर किया जाता है वाटर सैप। और सेकेंड पॉइंट है it can hold food for later use और वेस्ट फॉर रिमूवल। इसमें जो होता है वो फूड को होल्ड किया जाता है ताकि इसमें बाद में यूज हो सके, वेस्ट को फॉर रिमूवल के लिए। थर्ड पॉइंट है vacuoles are much larger in plant cell than in animal cell because they store the plant water. If a plant is looking droopy it's probably because the vacuoles are shrinking as a result of water loss. Vacuoles जो होता है वो प्लांट सेल में ज़्यादा होता है और एनिमल सेल में कम होता है। प्लांट सेल में ज़्यादा होता है क्योंकि because they store the plants waters. Next point है, इससे रिलेटेड, अ, कुछ Question है, मैं आप लोगों को वो डील कर देती हूँ। फर्स्ट Question है vacuoles is rounded by which membrane. Vacuoles जो होता है वो किससे राउंड होता है, that is tonoplast. Second Question है what is cell sap. Cell sap होता क्या है, तो सेल सेप जो होता है the solution that fills the vacuole of plant cell, it contain the sugar, amino acid, water substance such as tannins and mineral mineral salts. Cell sap जो होता है वो सॉल्यूशन होता है जो कि फिल होता है Vacuoles में प्लांट सेल के अंदर, और ये कंटेन क्या करता है, sugar, amino acid, waste substance. Third Question है what is vacuoles. Vacuoles होता क्या है, इसका आंसर है vacuoles is a membrane bound structure found in the cytoplasmic matrix of a cell. The membrane surrounding the vacuoles is known as tonoplast. Vacuoles होता क्या है, तो Vacuoles एक मेम्ब्रेन बाउंड structure होता है जो कि साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्मिक मैट्रिक्स जो होता है सेल के अंदर उसमें ये पाया जाता है। और इसमें और वैक्यूल जो होता है वो सराउंडेड होता है एक मेम्ब्रेन से जिसे हम टोनोप्लास्ट कहते हैं। फोर्थ Question है cell vacuoles contain. Cell vacuole क्या कंटेन करता है? इसका आंसर है water and dissolve substances. Fifth question है describe the function of vacuoles. Vacuoles का क्या फंक्शन है? द इसका आंसर है the function of vacuoles is to keep the cell firm. It also help in maintains the water balance in the cell. जो फंक्शन है इस Vacuoles का, ये क्या करता है? सेल को फर्म बनाता है, दृढ़ बनाता है, जो कि हेल्प करता है, मेंटेन करता है वाटर को बैलेंस सेल में, सेल में वाटर को ये क्या करता है? बैलेंस करता है, ये हेल्प करता है Vacuoles. सिक्स Question है why do plant cell possesses large size vacuoles. Plant cell में लार्ज साइज Vacuoles क्यों प्रेजेंट होते हैं? तो इसका आंसर है plant cell possesses large size vacuole become because sorry because it store water in the form of cell sap. Due to presence of water in cell sap, vacuoles create turgor pressure inside it. This help in keeping the cell turgid. अर्थात इसका ये अर्थ हुआ कि प्लांट में लार्ज साइज के Vacuoles क्यों प्रेजेंट होते हैं, तो हम लोग पढ़े हैं कि एनिमल सॉरी प्लांट सेल में एक सिंगल वैक्यूल प्रेजेंट होता है, उसका साइज इतना बड़ा होता है कि वह पूरे सेल के स्पेस को ऑक्यूपाई करता है और न्यूक्लियस भी वहाँ क्या होता है, वन साइडेड हो जाता है। इसके पीछे रीज़न है कि प्लांट जो है वो अदर न्यूट्रिएंट्स स्टोर करता है Vacuoles में, उसके अलावा ये वाटर को भी स्टोर करके रखता है। Vacuoles के अंदर जो लिक्विड प्रेजेंट होता है उसे हम लोग सेल सैप बोलते हैं और उसमें ये वाटर जो होता है वो प्लांट स्टोर करता है, जिसके कारण जो प्लांट सेल में प्रेशर क्रिएट होता है, एक शेप देता है, मीन्स रिजिड रखता है। इसी कारण से प्लांट जो होता है वो अपराइट रहता है। टर्गर प्रेशर वो प्रेशर क्रिएट करता है जो सेल के सराउंडिंग मीन्स प्लाज्मा मेम्ब्रेन और सेल वॉल में होता है, उस पर प्रेशर क्रिएट करता है, जिसके कारण सेल को शेप मिलती है। और ये क्या होता है, प्लांट में लार्ज साइज के Vacuoles पाए जाते हैं। अब इन शॉर्ट मैं आप लोगों को इसका थोड़ा सा की पॉइंट मैं आप लोगों को डिस्कस कर देती हूँ लास्ट में कि Vacuoles होता क्या है। तो Vacuoles मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स होता है। The vacuoles is the membrane bound space found in the cytoplasm होता है। It contain water sap, excretory products and other other materials not useful for the cell. Vacuoles जो होता है वो मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल होता है और इसके मेम्ब्रेन को हम लोग टोनोप्लास्ट बोलते हैं। और ये सेल के अंदर क्या होता है, सॉलिड और लिक्विड कंटेंट के स्टोरेज सैक का काम करते हैं। और in plant cell the vacuole can occupy up to ninety percent of cell एनिमल्स ये ये जो प्लांट सेल में Vacuoles होते हैं वो कितना करते हैं? नाइन्टी परसेंट वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, in amoeba the contractile vacuole is important for excretion in many cell as in Protista food vacuoles are form by engulfing the food particles. Amoeba में कॉन्ट्रैक्टाइल कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल इंपॉर्टेंट होता है किसके लिए? एक्सक्रेशन के लिए। और प्रोटिस्ट में फूड Vacuoles कहाँ फॉर्म होता है? By engulfing the food particles. Vacuoles क्या कंटेन करता है? तो vacuoles contain amino acid, amino acid, sugar, various organic acid and some proteins. Vacuoles के अंदर अमीनो एसिड होता है, amino acid, sugar, various organic and some protein, कुछ प्रोटीन पाए जाते हैं। Vacuoles are a small size in animals while very large in plant cell, provide turgidity and rigidity to the cell. Vacuoles जो होता है वह स्मॉल साइज होता है एनिमल सेल में और प्लांट सेल में ये लार्ज साइज का होता है, जो कि टर्जिडिटी और रिजिडिटी प्रोवाइड करता है सेल को, और इसे स्टोरेज सैक फॉर सॉलिड और लिक्विड्स कंटेंट्स कहते हैं। सो, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपना ख्याल रखिए। Take care, bye.